तो आप लोगों को एक टॉपर का घर दिखाता हूँ। हमारे क्षेत्र गांव खोड़ का ये मकान है। ये एक टॉपर का घर आप देख सकते हैं। सिंपल जैसे साधारण जो परिवार हो, परिवार होता है, एक घर होता है, हरियाणा के जैसे घर पाए जाते हैं अमूमन वैसा ही है। लेकिन ख़ास तौर पर बात यह कि आजकल हरियाणा में भी काफ़ी डेवलपमेंट आ गया है और जो है ना मकान बड़े अच्छे अच्छे बन रहे हैं। लेकिन जिस टॉपर के घर हम हैं, अंबिका के घर, ये इनका घर है और यहाँ टॉयलेट है, लेकिन सच्चाई ये है कि नहाने के लिए भी दूसरे घर पर जाना पड़ता है घर की महिलाओं को, और साथ में अंबिका जो है इन सभी को यहाँ नहाने की भी व्यवस्था नहीं है। इस घर में जो है मात्र दो कमरे जो आपको दिखाई पड़ेंगे, ये दो कमरे हैं। इसी के अंदर जो है ना राशन भी रखा हुआ है, जो अभी जैसे जमींदारा करते हैं तो खेत में से जो गेहूं आया होगा वो इकट्ठा कर रखा है। ये इनका साधारण सा घर आप अंदर से दिखा दो एक बार हल्का सा। बहुत ही सामान्य परिवार से होते हुए, और जो है ना यहाँ ये दूसरा घर है बस इनका नॉर्मल सा जो कमरा है, इसी में जो ये तीन बहन भाई हैं और साथ में माता पिता भी हैं। ये आपका ये टीन सेट और इस टीन सेट के नीचे एक ये किचन देख लो आप। ये साधारण सा इनका किचन जो है ओपन में यहाँ पर है। विशेष यहाँ पर बात यह है कि हमारे क्षेत्र के अंदर प्रतिभाएं बहुत हैं और हमारे जो बच्चे हैं उनको अगर सही दिशा मिल जाती है तो वो मेहनत करते हैं और अच्छी मेहनत करते हैं, और इतनी अच्छी मेहनत करते हैं कि वो इंडिया लेवल पर भी टॉप आते हैं और अभी यूनिवर्सिटी में भी अंबिका ने टॉप किया है। तो अंबिका से जुड़ी हुई सारी जो खबरें हैं, इनका इंटरव्यू भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इनके जो अचीवमेंट्स हैं इन्होंने हासिल किए हैं, किस प्रकार की इनकी स्ट्रेटजी थी, इनका पर्सनल इंटरव्यू भी है और साथ में इनके घर परिवार वालों से भी बातचीत है, गांव के जो सरपंच साहिबा उनसे और अन्य जो ग्रामीण हैं या स्कूल के हेडमास्टर हैं उन सभी से रिलेवेंट जो है ना हमने खबरें यहाँ से कवर की हैं और वो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। एक ऐसा परिवार जो संस्कारों से परिपूर्ण है और इसी बदौलत इस एक सामान्य से घर में रहते हुए इस गुड़िया ने जो है ना अचीवमेंट हासिल करी है। आप क्या सोचते हैं कि हमारे क्षेत्र के अंदर इस प्रकार की जो प्रतिभाएं हैं और जो थोड़ा सा भी प्लेटफॉर्म मिल जाता है तो वो टॉप आ जाती हैं, चाहे वो अंबिका हो गांव खोड़ से, चाहे वो दिव्या तंवर हो जो आईपीएस बनी निम्बी से, या फिर अंजलि हो सिलारपुर से जो सीबीएसई में इंडिया टॉप किया जिसने, और चाहे नीट टॉपर तनिष्का बाछोद हो। मतलब विशेष ये है कि हमारे क्षेत्र की जो प्रतिभाएं हैं वो समय समय पर ये साबित कर रही हैं कि हाँ, महेंद्रगढ़ शिक्षा का हब है और इस शिक्षा के हब के अंदर मेहनत करते हुए हमारे बच्चे बड़े बड़े मुकाम हासिल कर सकते हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं ये कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। हम अगली वीडियोस में आपको सारी जो है ना कवरेज दिखाएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ India News Point पर। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।